Science काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट है gk का। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो फ्रेंड्स वो सभी क्वेश्चन जो आपके एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रह सकते हैं वो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। तो आप इस वीडियो को स्टार्टिंग से एंड तक जरूर देखना और वीडियो देखने के बाद आप ये ज़रूर बोलोगे वाह भाई क्या वीडियो बनाता है। नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel Ravi study IQ GK पर। फिर मैं आपके लिए gk का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट science, इसके मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस इस वीडियो में लेकर आया हूँ। फ्रेंड्स मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड लिए हैं, अच्छे लेवल के क्वेश्चन लेकर आया हूँ, वही क्वेश्चन लेकर आया हूँ फ्रेंड्स जो क्वेश्चन एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं। तो फ्रेंड्स आप एग्जाम से पहले ये सभी क्वेश्चन जितने भी पार्ट इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन में या प्लेलिस्ट में लेकर आया हूँ फ्रेंड्स वो सभी वीडियोज़ आप जरूर देख लेना, एग्जाम में आपको बहुत हेल्प मिलेगी। क्योंकि फ्रेंड्स मैंने आपका 80 to 90% जो सिलेबस है gk का, मैथ्स का, science का, रीजनिंग का वो करवा चुका हूँ। तो शुरू करते हैं पहले क्वेश्चन से। फ्रेंड्स ये science का सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है साइंटिफिक इंस्ट्रूमेंट, इसके क्वेश्चंस करवा रहा हूँ। स्टार्ट कर रहे हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है which instrument is used to convert mechanical energy into electrical energy. वह कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है जो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है? तो आंसर है इसका डायनोमो। फ्रेंड जो डायनोमो होता है ये मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी में कन्वर्ट करता है। फ्रेंड इसको हम जनरेटर भी बोलते हैं। आपने देखा होगा फ्रेंड जो जनरेटर होता है ना वो मैकेनिकल एनर्जी को इलेक्ट्रिकल एनर्जी भी कहते हैं। science में जनरेटर को हम डायनामो बोलते हैं, ठीक है। और फ्रेंड्स अगर हम बात करें डायनामो की या जनरेटर की, फ्रेंड्स इसका जो फ्रेंड्स वर्किंग प्रिंसिपल होता है ना वो होता है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन। यहाँ पे लिख देता हूँ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन, या जिसको कि हम EMI भी बोलते हैं, ठीक है। ये डायनामो का वर्किंग प्रिंसिपल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which instrument is used to examine the internal parts of the body. Friends वो कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है जो बॉडी के इंटरनल पार्ट्स को एग्जामिन करने के लिए यूज होता है? तो आंसर है उसे हम एंडोस्कोप बोलते हैं। एंडोस्कोप ऐसा इंस्ट्रूमेंट है जो कि बॉडी का जो इंटरनल पार्ट होता है उसको चेक करने के लिए या बोलो एग्जामिन करने के लिए यूज होता है। फ्रेंड्स अगर हम बात करें एंडोस्कोपी की, फ्रेंड्स ये भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रूमेंट है। अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि जो एंडोस्कोप इंस्ट्रूमेंट है इसका वर्किंग प्रिंसिपल क्या है, मतलब ये किस प्रिंसिपल पे वर्क करता है, तो आपका आंसर होगा, यहाँ पे लिख देता हूँ टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। यहाँ पे लिख देता हूँ टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। फ्रेंड जो टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन है ये एंडोस्कोप का वर्किंग प्रिंसिपल है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which instrument is used to measure electrical resistance. वह कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है जो कि इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस को मेजर करने के लिए यूज करते हैं? तो आंसर है उसे हम ओम मीटर बोलते हैं। फ्रेंड्स अगर हम बात करें इलेक्ट्रिकल रेजिस्टेंस की, यानी वर्ड आया यहाँ पे हमारा रेजिस्टेंस। फ्रेंड देखो रेजिस्टेंस की जो SI unit होती है, आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि रेजिस्टेंस की SI unit क्या होती है, तो फ्रेंड्स आपको पता होना चाहिए इसकी SI unit होती है ओम, ठीक है। फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि ये तो रेजिस्टेंस है, अगर आपसे पूछा जाए रजिस्टिविटी की यूनिट क्या होती है, यहाँ पे लिख देता हूँ रेजिस्टेंस और रजिस्टिविटी दोनों अलग अलग चीज़ें हैं, ठीक है। रजिस्टिविटी की यूनिट पूछी जाए तो फ्रेंड्स वो होती है ओम मीटर, यहाँ पे लिख देता हूँ ओम मीटर, ठीक है। ये होती है रेजिस्टेंस रजिस्टिविटी की यूनिट। और फ्रेंड्स ये जो रेजिस्टेंस होता है फ्रेंड्स इसका जो सिंबल होता है ना फ्रेंड्स वो भी लिख देता हूँ, उसका सिंबल इस तरह का होता है, ठीक है, ये सिंबल है।
और फ्रेंड्स ये जो रेजिस्टेंस है ये एक तरह का इलेक्ट्रिकल कंपोनेंट है जो किसी भी जो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रिक जो करंट होता है उसे अपोज्ड करता है, ठीक है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which instrument is used to measure very high temperature. वह कौन सा इंस्ट्रूमेंट है जो जिससे कि हम वेरी हाई टेम्परेचर जो होता है वो मेजर करते हैं? तो आंसर है उसे हम पायरोमीटर बोलते हैं। फिर देखो जो बॉडी टेम्परेचर होता है ना, यहाँ पे लिख देता हूँ, बॉडी टेम्परेचर जो होता है उसे हम मेजर करते हैं थर्मोमीटर से, ठीक है, थर्मोमीटर से। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पे बात हुई है वेरी हाई टेम्परेचर, उसको हम मेजर करते हैं पायरोमीटर से। फ्रेंड्स जैसे कि कोई फर्नेस हो गया, ठीक है, फर्नेस जो होता है जिसे हम भट्टी बोलते हैं फ्रेंड्स, उसमें काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर होता है, ठीक है। या आप बोलो तो फ्रेंड्स सन होता है, सन में भी काफ़ी ज़्यादा टेम्परेचर होता है, उसको हम कैसे मेजर करेंगे? उसको मेजर करते हैं हम पायरोमीटर से, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which instrument is use for recording earthquake. Friends वह कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे कि हम अर्थक्वेक मतलब जो भूकंप आता है, जो अर्थक्वेक आता है उसकी मूवमेंट को रिकॉर्ड करते हैं? तो आंसर है उसे सिज्मोग्राफ कहा जाता है। फ्रेंड्स अगर आपसे एग्जाम में ये पूछा जाए कि जो अर्थक्वेक होता है इसकी इंटेंसिटी को कैसे मेजर करते हैं, तो फ्रेंड्स वो होता है रिक्टर स्केल। यहाँ पर लिख देता हूँ रिक्टर स्केल, ठीक है। और इसकी जो फ्रेंड्स रिकॉर्डिंग होती है, ठीक है, अर्थक्वेक की, उसको हम सिज्मोग्राफ पे मेजर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है ये, which instrument is use for measuring blood pressure. वह कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे कि हम ब्लड प्रेशर को मेजर करते हैं? तो आंसर है उसको हम बोलते हैं स्फाइग्मोमैनोमीटर। ये भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार एग्जाम में रिपीट हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which device is use to measure altitude used in aircraft. Friends वो कौन सा डिवाइस होता है जिससे कि हम हाई एल्टीट्यूड को या बोलो फ्रेंड्स ऊंचाई, मतलब कि जैसे ज़्यादा ऊंचाई वाले जगह से हम अर्थ के सरफेस को मेज़र करते हैं, तो आंसर है उसे हम अल्टीमीटर बोलते हैं। फ्रेंड्स देखो ये जो एल्टीट्यूड होता है ना, एल्टीट्यूड का मतलब हाइट होता है, ठीक है। हाइट कैसा होगा? परपेंडिकुलर हाइट होगा, मतलब बिल्कुल 90 डिग्री का जो हाइट होता है ना फ्रेंड्स उसको हम एल्टीट्यूड्स बोलते हैं, ठीक है। और ये बेसिकली एयरक्राफ्ट में यूज़ होता है ऊपर से अर्थ के सरफेस तक को मेजर करने के लिए, ठीक है, उसे हम अल्टीमीटर बोलते हैं। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है फ्रेंड्स वीडियो को लाइक शुरू कर दीजिए ताकि ये मुझे पता लग जाए कि जो मैं आपको पढ़ा रहा हूँ वो आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रहा है, ठीक है। नेक्स्ट है, which device is use to measure strength of electric current in a circuit. वह कौन सा डिवाइस होता है जिससे कि हम सर्किट के बीच में जो इलेक्ट्रिक करंट है उसकी स्ट्रेंथ को मेजर करने के लिए यूज़ होता है? तो आंसर है जो एमीटर होता है। एमीटर क्या होता है? जो सर्किट में कितना भी इलेक्ट्रिक करंट है ना उसकी स्ट्रेंथ को हम मेजर करते हैं एमीटर के द्वारा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which device is use for recording atmospheric pressure. Atmospheric pressure को रिकॉर्ड करने के लिए किस डिवाइस का यूज़ होता है? तो आंसर है बैरोग्राफ बोल लो या बैरोमीटर बोल लो, यहाँ पे लिख देता हूँ बैरोमीटर बोल लो या बैरोग्राफ बोलो, दोनों एक ही चीज़ है, जिससे कि हम एटमॉस्फेरिक प्रेशर को मेजर करते हैं। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में कई बार पूछा गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which device is used to view distant object. Friend दूर की चीज़ों को देखने के लिए हम कौन से डिवाइस का यूज़ करते हैं? तो आंसर इसको बिनाकुलर्स भी बोलते हैं या टेलीस्कोप भी बोलो आप, ठीक है। टेलीस्कोप का भी काम सेम होता है कि उससे भी हम दूर की चीज़ें, जैसे कि दूर के प्लैनेट्स हो गए, ठीक है, उसको देखने के लिए हम टेलीस्कोप का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और अगर हमें नॉर्मली दूर देखना है तो फ्रेंड्स हम बिनाकुलर्स यूज़ करते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which device is used to measure absorbed और इवॉल्व हीट। फ्रेंड्स वो कौन सा डिवाइस होता है जिससे कि जो हीट एब्जॉर्ब हुआ है या जो हीट इवॉल्व हुआ है, मतलब जो हीट निकला है उसको मेजर करने के लिए हम यूज़ करते हैं। तो आंसर है उसे हम कैलोरीमीटर कहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which device is used to measure amount of chlorine in a solution. Friends आप सभी को पता है कि जो हमारा जो मतलब पानी जो होता है उसमें क्लोरीन मिक्स किया होता है, ठीक है। क्लोरीन हम क्यों यूज़ करते हैं? एज अ डिसइनफेक्टेंट, मतलब कि जो जर्म्स होते हैं उसके बीच में जर्म्स को किल करने के लिए पानी में क्लोरीन को मिलाया जाता है। उस क्लोरीन की अमाउंट को मेज़र करने के लिए किस डिवाइस का यूज़ होता है? तो आंसर उस डिवाइस को हम बोलते हैं क्लोरोमीटर, ठीक है फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स ये जो क्लोरीन एलिमेंट है इसका जो फ्रेंड्स सिंबल होता है वो Cl होता है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, a clock that keeps very accurate time is called. Friends वह कौन सा क्लॉक होता है जो कि बिल्कुल एक्यूरेट टाइम को मेजर करता है? तो आंसर है उसे हम क्रोनोमीटर कहते हैं। ये क्वेश्चन भी फ्रेंड्स मोस्ट इंपॉर्टेंट रहेगा आपको, आपके लिए। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं इस वीडियो में आपको 20 क्वेश्चंस करवाने वाला हूं मोस्ट इंपॉर्टेंट Science के। जब आपके 20 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे मैं आपको यही क्वेश्चंस एक बार फिर से रिवाइज भी करवाने वाला हूं, ताकि फ्रेंड्स आपको सभी के सभी क्वेश्चंस इसी वीडियो में हमेशा के लिए याद हो जाएँ और आपको नोट्स बनाने की जरूरत ना पड़े। जब आपके 20 क्वेश्चंस कंप्लीट हो जाएंगे रिवीजन भी करवा दूंगा, उसके बाद फ्रेंड्स 5 क्वेश्चन का टेस्ट रखा है। फ्रेंड्स मैं आपको बिल्कुल नॉन स्टॉप पढ़ा रहा हूँ बिना टाइम वेस्ट किए हुए। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which instrument is used to measure the relative density of milk to determine its purity. Friends milk की प्योरिटी को मेजर करने के लिए किस डिवाइस का यूज होता है? तो आंसर है उसे हम लैक्टोमीटर कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which instrument is used to measure illumination. Illumination को मेजर करने के लिए कौन डिवाइस, किस डिवाइस का प्रयोग होता है? आंसर है उसे हम लक्स मीटर कहते हैं। और फ्रेंड्स ये जो इल्यूमिनेशन होता है ना, इसकी जो यूनिट होती है फ्रेंड्स वो लक्स ही होती है, ठीक है। लक्स बोल लो या कैंडेला, दोनों इसकी यूनिट है लाइट इंटेंसिटी की। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which instrument is used to convert sound wave into electrical signal. वह कौन सा डिवाइस या इंस्ट्रूमेंट होता है जिससे कि हम जो साउंड होता है ना उसको इलेक्ट्रिकल एनर्जी सिग्नल में कन्वर्ट करते हैं? तो आंसर है उसे हम माइक्रोफोन कहते हैं। फिर देखो जो आपका मोबाइल फ़ोन होता है, ठीक है, मोबाइल फ़ोन के नीचे फ्रेंड्स आप जो भी बोलते हो वो नीचे एक माइक्रोफोन लगा होता है, ठीक है। आप देखोगे छोटा सा एक होल सा होता है फ्रेंड्स, उसके अंदर एक माइक्रोफोन होता है। आप जो भी बोलते हो फ्रेंड्स, जो भी आप बोलोगे वो क्या होता है, वो साउंड होता है, ठीक है। और ये जब साउंड है ना फ्रेंड्स, ये माइक्रोफोन क्या करेगा, इस साउंड को कैच करेगा और इससे इलेक्ट्रिकल सिग्नल में कन्वर्ट कर देगा। तो फ्रेंड्स उसी को हम माइक्रोफोन बोलते हैं और यही हमारा क्वेश्चन था।
नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which instrument is used to detect the direction and range of approaching airfall by using radio wave. Friends वह कौन सा इंस्ट्रूमेंट होता है या कौन सा डिवाइस होता है जो कि कोई भी जो एरोप्लेन है उसकी रेंज को या फिर उसकी डायरेक्शन को रेडियो वेव्स को यूज़ करके मेज़र करता है, तो डिटेक्ट करता है। तो आंसर उसे हम रेडार बोलते हैं। फ्रेंड्स रेडार की डेफिनेशन भी आपको पता होना चाहिए। इसकी डेफिनेशन होती है रेडियो डिटेक्शन एंड रेंजिंग, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which instrument is use for measuring velocity of vehicles. Friends जो भी गाड़ियाँ होती हैं, जो भी बाइक या कार बोलो, उसकी जो वेलोसिटी होती है, स्पीड जो होती है, उसको मेज़र करने के लिए किस इंस्ट्रूमेंट का यूज़ होता है? आंसर है स्पीडोमीटर का यूज़ होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, which device is use to determine speed of aeroplanes and boats. Friend जो एरोप्लेन्स हो गया या बोट्स हो गया, इसकी स्पीड को मेज़र करने के लिए किस डिवाइस का यूज़ होता है? आंसर है टैकोमीटर का यूज़ होता है। लास्ट क्वेश्चन करते हैं इस वीडियो का, इसके बाद मैं आपको रिवीजन करवाने वाला हूँ, वो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। लास्ट क्वेश्चन है, which device is use to measure temperature. Friends यहाँ पे बात हो रही है नॉर्मल टेम्परेचर की, ठीक है, बॉडी टेम्परेचर की बात हो रही है, ठीक है। तो फ्रेंड्स हम यूज़ करते हैं थर्मोमीटर, ठीक है फ्रेंड्स। फ्रेंड्स मैंने आपको ये 20 क्वेश्चंस करवाए, उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये सभी के सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे। फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था कि जब मैं आपको ये 20 क्वेश्चंस करवा दूंगा उसके बाद फ्रेंड्स मैं आपको यही क्वेश्चंस एक बार फिर से रिवीजन भी करवाने वाला हूँ। तो फ्रेंड्स पहले रिवीजन करवाऊंगा, उसके बाद फ्रेंड्स ये 5 क्वेश्चन का टेस्ट भी है, टेस्ट मैं आपसे बाद में लूँगा, लेकिन जो मैंने आपको अभी 20 क्वेश्चंस पढ़वाए हैं फ्रेंड्स एक बार हम इनकी रिवीजन कर लेते हैं। और फ्रेंड्स ये gk को याद करने का सबसे बेस्ट तरीका है। तो फ्रेंड्स हम अपना रिवीजन स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, which instrument is used to convert mechanical energy into electrical energy. Right answer है dynamo. Next question, which instrument is used to examine internal parts of the body? Right answer is endoscope. Which instrument is used to measure electrical resistance? Right answer is ohm meter. Which instrument is used to measure very high temperature? Right answer is pyrometer. Which instrument is used for recording earthquakes? Right answer is seismograph. Which instrument is used for measuring blood pressure? Right answer is sphygmomanometer. Which device is used to measure altitudes used in aircraft? Right answer is altimeter. Which device is used to measure strength of electric current in a circuit? Right answer is ammeter. Which device is used for recording atmospheric pressure? Right answer is barograph. Which device is used to view distant objects? Right answer is binoculars. Which device is used to measure absorbed or evolved heat? Right answer is calorimeter. Which device is used to measure amount of chlorine in a solution? Right answer is chlorometer. A clock that keeps very accurate time is called? Right answer is chronometer. Which instrument is used to measure the relative density of milk to determine its purity? Right answer is lactometer. Which instrument is used to measure illumination? Right answer is luxmeter.
Which instrument is used to convert sound waves into electrical signal? Right answer is microphone. Which instrument is used to detect the direction and range of approaching airplane by using radio waves? Right answer is radar. Which instrument is used for measuring velocity of vehicle? Right answer is speedometer. Which instrument is used to determine speed of aeroplanes and boats? Right answer is tachometer. And our last question of this video, which device is used to measure temperature? Right answer is thermometer. Body temperature. Friends मैंने आपको ये 20 क्वेश्चंस करवाए, उसके बाद मैंने आपको यही क्वेश्चंस एक बार फिर से रिवीजन भी करवा दिया। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको ये सभी के सभी क्वेश्चंस अच्छे से समझ में आ गए होंगे और याद भी हो गए होंगे इसी वीडियो में। फ्रेंड्स मैंने आपको बताया था कि जब मैं आपको ये 20 क्वेश्चंस करवा दूंगा, रिवीजन भी करवा दूंगा फ्रेंड्स, उसके बाद मैंने आपके लिए 5 क्वेश्चन का ये टेस्ट रखा है। फ्रेंड्स इन पाँचों क्वेश्चन का आंसर आपने मुझे कमेंट करके ज़रूर देना है। फ्रेंड्स तो स्टार्ट करते हैं टेस्ट अपना, और हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, which instrument is use to convert mechanical energy into electrical energy? Next question, which instrument is used to examine internal parts of the body? Next question, which instrument is used to measure electrical resistance? Fourth question, which instrument is used to measure very high temperature? And fifth last question of the test, which instrument is used for recording earthquake? Friends आपने मुझे पांचों क्वेश्चन का आंसर कमेंट करके जरूर देना है। उम्मीद करता हूँ फ्रेंड्स आपको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए फ्रेंड्स, ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आपके फ़ोन पर सबसे पहले मिल जाए। फ्रेंड्स मैं आपको बता दूँ मेरे और भी यूट्यूब चैनल हैं, अगर आपने मैथ्स और रीजनिंग या आप किसी भी स्टेट लेवल एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो फ्रेंड्स आपको मेरे यूट्यूब चैनल पर आना पड़ेगा, वो है Ravi study IQ maths. ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे एक्सपर्ट लेवल का पढ़ाया जाता है मैथ, रीजनिंग और स्टेट लेवल के एग्जाम के लिए फ्रेंड्स। ठीक है, और फ्रेंड्स हमारा एक मोटिवेशनल टेक वाला चैनल भी है, वो है बोलो रवि। आप दोनों चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और फ्रेंड्स gk के चैनल को भी सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस कर लीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको आपके फ़ोन पर सबसे पहले मिल जाए। फ्रेंड्स आप मुझसे फेसबुक पे, इंस्टाग्राम पे और टेलीग्राम पे भी जुड़ सकते हो। अगर आपको किसी भी क्वेश्चन में डाउट है या कोई भी आपको स्पेशल वीडियो चाहिए तो फ्रेंड्स वो है Ravi study IQ GK नाम से, यहाँ पे लिख देता हूँ Ravi study IQ GK नाम से है। ठीक है फ्रेंड्स, यहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हो फेसबुक, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम। तो फ्रेंड्स अब हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best. और फ्रेंड्स आप वीडियो को ज़्यादातर शेयर भी कर देना, ठीक है। Thanks for watching friends.